दुनिया भारत की तरफ मुड़ने वाली है अब हमारा काम है हम इसके लिए आवश्यक व्यवस्ताओं को विक्सित करें हमारी विरासत के परति हम हमारा परियेटन का विकास करते हुए एक बिन बिन सिच्वेशन का हम फाइदा उठाए और उसमें बहुत अधिक निवेश की स हम भावनाएं में देखता हूँ और यह ऐसा क्षेत्र है जितमें हर सर के लोग कमाते हैं गरीब से गरीब आदमी भी कमाता है और बड़ी-बड़ी होटल बाला भी कमाता है हर को इसमें कमाता है और हमने टूरिजम के हम बल देना चाहते हैं बहुत पोटेंशल है आज बड़ा पोजिटिव ग्राउंड तहर कर रहा है और जिसका फायदा मिलने वाला है और जो वोकल फॉर लोकल और रीजनल टूरिजम इसको एक बल देने का काम है साथियो अब दुनिया एक नए यूग में प्रवेश रही है जिस समाएं और योगी क्रांती हुई है उस हम गुलामी के दौर से गुजर रहे हुई है तो और जो गी क्रांती का जितना फायदा लेना चाहिए हम नहीं ले पाई है अब एक नया यूग शुरू हो रहा है हरित यूग ग्रीन एरा भारत के पास बहुत संभावना है इसका नित्रुत्व करने की और हम इसके लिए आने वाले दिनों में ग्रीन हैड्रोजन की बात हो ग्रीन एनरजी हो या ग्रीन जॉब्स हो या ग्रीन मोबिलिटी हो इन सारे विश्यों को हम इतनी तेजी से आगे बढ़ाना चाहते हैं ताकि इस हरीत यूग का नेत्रुतों दुनिया में भारत का सामर्त सिद्ध कर दें यह हम चाहते हैं साथ यह इसी सिंसेले में इस पांच जून को जब परियावरान दिवस था चार जून को नतिज्या आ गए थे तो उसी दिन मेरे मन में एक विशारा है कि कारकम पांच जून को हमने आरम किया एक पैड मा के नाम हर किसी को मा के प्रति सर्दा होती है और मैं भी देश वासियों को कहूंगा कि आने वाले समय में कभी आपकी माताजी का जन्म दिन हो क्या कोई और सुब दिन हो अपनी मा क के नाम पर एक पैड लगाईए और मा जिवीध है तो साथ लेकर जाईए उनकी फोटो आप सोचल मेडिया में अपलोड कीजिए और मा नहीं है उनकी फोटो रख करके एक पैड लगाईए और वो अपनी मा का भी सम्मान होगा और धर्ति मा के सेवा होगी हम इन दो माताओं सेवा करें साथियों एंडिये अब भारत आइसोलेशन में नहीं जी सकता है वैश्विक परिवेश्व है भारत की भूमी का दिनों दिन भहुत बढ़ती चली जा रही है 2014 में जब एंडिये की सरकार बनी पूरे विश्व में उसी एक पल से ही एक नया जिग्यासा प्यादा हुई थोड़ी आशा के संकेत उनको नजर आने लगे और फिर उस बढ़लाव बहुत बढ़ा तेजी से आया और पिछले दस वर्स में भारत ने जिन कामों को बढ़ लिया है आज भारत की छबी विश्व बंधु की बन चुकी है दोस्तों विश्व हमें एक बंधु के रुपे स्विकार कर रहा है और जब दुनिया हमें विश्व बंधु के रुपे स्विकारती हैं तो हमारी बैस्विक जिम्मेवालियों को भी हमने हमारे आने वाले रोडमेप में महत्वत देना ही होगा और भारत के सफल विदेशनिती ने अच्छे परणाम भी दी है हमने हर संकट को उस प्रकार से हैंडल किया जिस प्रकार से मानवी मुल्यों को हमने प्राथिक्ता दी उसका परणाम है कि सामान ने मानवी के मन में बिश्व बंधु वाला भाव बहुत मजबुत हुआ और भारत का सेवा भाव का जो करक्टर है उसको बिश्व ने पहचाना है चैया उक्रेन का संकट हो चैया अफगानित कांट हो हर हमारे लोगों को बचाना हो हमने किसी भी में हमने कोई कमी नहीं रखी है और साथियों यह समता की कारण भारत में निवेश की संभावना यह बहुत बढ़ने वाली है मैं राज्यों से भी कहूँगा कि आप प्रगति सिल नितियां बना कर रेडी रहिए विश्वा आज आपके आंगन पे दरवाजे पर दसक दे रहा है और जो राज्य जामदा पस्ट नितियों के साथ आएगा जो राज्य उन कम्पनियां भी देश याने वाले लोगों को ठीक से हैंडल करेगा उसको बेनिफिट मिलने ही वादा है और भारत ने जो नीतिया बनाई है भारत ने जो वातान बनाए है उसका लाप भारत के हर राज्य को मिलना चाहिए और उस दिशा में हम तेजी से काम करना चाहते हैं साथियों हमने जी ट्वेंटी समिट में देखा है दुनिया का भारत के प्रती नजर्य बढ़ला है जो लोग इन चीजों को मैलूट ले देखते होगा उनको पता होगा कि जी ट्वेंटी एक प्रकार से कई संकटों से गुजर रहा था उतार चड़ाव आते रहते थे विखराव भी नजर आ रहा लेकिन भारत में जी ट्वेंटी आने के बाद नए प्रांड से भर गया है नया सामर्था आ गया है और ये भारत की ताकत है को उसने पुरे विश्व को जोड़ने में जी ट्वेंटी के माद्यम से बहुत बड़ा काम किया है और उसके इन दिनों भी ये जो परिणाम आये इसके बाद मेरा काफी समय विदेश के सरकारों से फोन अभिलेंदर स्विकाकरे में गया है और शायद में जेना 14 में 19 में भी ऐसा अनुभव नहीं था जितना इस बहार फ्लो है दुनिया के करीब करीब अब नाम ले उसने भारत को सुबेशा वेक्तिकी है या बात करने के कोशिश की है यानि ये वैस्वित जो हमारा ताकत है उसका परिचे करवा रहा है और उसके कार मैं मानता हूँ कि बीश्व में हमारा सम्मान और साथ-साथ भारत में निवेश्ट ये दोनों संभावनाए बढ़ रही है साथ जो हमारे सम्विधान का अच्चतरवा बर्ष है हम चाहते हैं कि सम्विधान हमारे सम्माने समस्ताओं का सरोक्षन भर इसके मातर के लिए हैसा नहीं कोई अधालत में धाराओं का उप्योग करके काम करें